नमस्कार मित्रो मैं हूँ डॉक्टर हरी निवास इस चैनल का नाम है संस्कुत साहित पिवन संस्कुती जैसा कि आप यहां देख रहे हैं यहां स्री वालमी की रामायन, महा भारत, महा कविकालिदास, वेद एवं वेदिक साहित का इतिहास, नीती परक गरंथ, काव्य शास्त काव्य प्रकास, जैसे विविद विश्यों की आपको जानकारी मिल सकती है, आनन्द लें और अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों के साथ शेर अवर्षे करें, धन्यवास नमस्का, विद्यार्थी मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर रही निवास, चैनल का नाम है संस्कृत साहित एवन संस्कृती, विद्यार्थी कहते हैं कि अन्विता विधान में वियंजना के आवश्यक्ता इस विशे पे थोड़ी सी चर्चा की जरूरत है, तो देखिए, जैसा कि अपने पिछले वीडियो में देखा कि तात्परयार्थ जो है, उसको मानते हैं अन्विता विधान वादी, और जो तात्परयार्थ मानते हैं, वो लक्षयार्थ तत्वा विंग्यार्थ का सुईकार नहीं करते हैं, लेकिन इसकी जो प्रक्रिया है, अन्विता विधान क देखिए अभीतामनवबाद की प्रक्रिया में तो क्या है कि व्यक्ति सुनेगा और आकांख्षा योगेता सन्निदी के आधार पर उसका निर्णे करेगा अगर वो योगे नहीं है तो अपने हिसाब से उसकी योगेता धारित करके फिर अन्नुए करके उसका अर्थ प्रक्रियक्त करेगा लेकिर अन्विता विधानवादी ऐसा नहीं मानते हैं वो तो क्या मानते हैं कि वाच्च यह वाक्यार्थ था जो बोला जाता वही वाक्यार्थ होता है अब भीया जो बोला जा रहा है वही वाक्यार्थ है तो आपको पहली बार में जो समझ में आता है वो तो बाच्चारत है हमारे आचारे महमठ के अनुशार अगर हम ये कह रहे हैं जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में एक उताहन दिया था कि एक बच्चा आपने भुगाया चाचा के पास ये पड़े भाई के पास आके ये कहता है कि मुझे सेव से चक्कू काट दीजिए तो उनकी समझ में आ जाती है कि बच्चा चोटा इसलिए उसको नहीं समझ में आ रहा है और उनकी समझ में आ दी कि चक्कू से सेव काटा जाएगा अब इस चीज़ को आप समझेए कि हमारे यहां आचारे ममट जिस प्रक्रिया की बात करते हैं उस प्रक्रिया में अभिधार शक्ती जो है वो एक बार ही कारे करती है और एक ही अर्थ को व्यक्त कर सकती है तो जो वाच्यार्थ में प्राप्त हुआ वो यहाँ पर ये प्राप्त हुआ कि बालक ने कहा है कि सेव से चक्कू को काट दीजे सेव से चक्कू को काटा नहीं जा सकता है इसलिए यहाँ मुख्य अर्थ का बात होगा और फिर आप जब मुख्य अर्थ बराबर नहीं है तो आप उससे लगता हुआ कोई अर्थ ढूणेगे तो लगता अर्थ क्या है कि छक्कू से सेव को काटती है अब चक्कू से जब आप सेव को काटते हैं तो लक्षे ने ऐसा कहा क्यूं तो यहां पे आपके पास यां तो कोई प्रियोंजन होना चाहिए या रोडी होनी चाहिए या कुछ न कुछ ऐसा होना चाहिए तो वहाँ पर लक्षणा आपकी काम करेगी लेकिन जहाँ लक्षणा भी काम ना करे और जहाँ वाच्यार्थ भी काम ना करे वहाँ विंग्यार्थ की प्राम्ति होते हैं और ये विंग्यार्थ जो है इसके लिए आकांख्षा, योग्यता, सन्निधी ये जो चीज़ें अभितान्वे वादियों ने कही है न उतनी ही नहीं बहुत सारी ऐसे चीज़ें जो हमारे ज्ञान के आधार पे हमारे अंदर विक्षित होती है और जैसे जैसे उनका विकास होता जाता है वैसे वैसे हम विंग्यार्थ को अच्छी तरीके से समझते जाते हैं तो जब अभिधा शक्ती काम करना बंद करते हैं और लक्षणा शक्ती भी काम ना करें तो वो अर्थ की सिद्धी मात्र और मात्र विंजना के द्वारा ही सब्बव होती है तो अन्विता विदानवाद जो है वहाँ पे जब वाच्ची को ही वाक्यार्थ माना जाता है तब विंजना की अनिवारिता इसलिए हो जाती है कि जो व्यक्ति बोल रहा है उसमें से निकलने वाला अर्थ वाच्चा अर्थ तो होगा लेकिन व्यक्ति वही कहना चाह रहा है ये उसका अर्थ हो ये जरूरी नहीं है एक दो उदाहरण जो इस संदर्व में नहीं दिये गए लेकिन व्यंगी के जो दाहरण हैं उनको हम इस तरीके से देखी सकते हैं कि वो वाच्चे है और वही वाक्यारत है तो इसमें से इतातपरयारत क्या मिलेगा वो इतातपरयारत जो मिला वो कैसे मिला क्योंकि इतातपरयारत का तो नियम एक है कि वक्ता जो बोल रहा है उसके मन में जो बात है स्रोता अगर उस बात को समझ जाता है तो इतात परयार्थ है उसको कहना ना पड़े कि हाँ मैं ये कहना चाह रहा हूँ या मेरे कहने का ये इतात परयार्थ है ये बात जो बाद में बोलता है वही बात उसको समझ में आ जाए तो इसका नाम है जात परियार्थ अब ध्यान दीजिए, मान लीजिए एक बड़ा ही प्रसिद्ध दारन है कि एक प्रेमी प्रेमी का जाकर के एक जगे पे बैठा करते थे नित्य प्रती थुड़ा एकांत देख करके लेकि जैसे वह पहुंचते थे वहाँ एक साथू रोज आ जाया है करता था उस साथू के आने से उनको बड़ा डिश्टर्ब हुआ करता था क्योंकि भई एकांत चाहिए और एकांत में तो ऐसे में कोई आ जाये तो परिशानी होना स्वाबाविक है तो एक दिन वह दोनों थुड़ा जल्दी पहुंच गए किसी तरीके से और जब साथू के आने का समय हुआ तो वहां से जल्दी जल्दी बापस आ रहे थे रास्ते में साथू मिला तो उनोंने साथू से का बाबा आप नित्य प्रती वहां जाते थे वो कुत्ता जो आपके उपर बड़ा भूशता था ना अब निश्चिन दोके जाओ क्योंकि उस निट्र को सेर खा गया है वह रि Assistant को शिर ने मार दिया है इसलिए अब आपके उपर में बूसने के लिए रहे नहीं दोके वह जा सकते हैं आप दिख लिए यहाँ वाद्च्छ ओ तो यह निकलता है कि कि दोनों ये कह रहे हैं उस बाबा से कि आपके उपर जो कुत्ता भूसा करता था उसको मार दिया गया है सेर ने उसको मार दिया है इसलिए अब आपके उपर भूसने वाला कोई नहीं आपको हराम से जा सकते है तो बाच्चा अर्थ तो यही निकल रहा है लेकिन उनका कहने का अर्थ ही है भूल से भी वहाँ नहीं जाना क्योंकि उस कुत्ते को सेर ने मार दिया अभी तक से कुत्ता था जो आपके उपर भूसा करता था तो वहाँ सेर है वो भूकेगा नहीं खा गएगा कि वो वहाँ अब न जाएं इस तरीके से हम इसको तात परयार्थ के रूप में ले सकते हैं अगर हम प्रवाकर मिस्र की बात माने अन्विता विदानबादियों की बात माने तो क्योंकि जब वो दोनों प्रेमी प्रेम का उस बाबा से ये कह रहे हैं कि आप वहाँ निस्चिंथ होके जाओ तब उनके मन में तो यही चल ला है कि आज के बाद वहाँ भूल से भी जाना नहीं हमें डिश्टर्प करने नहीं आया करना लेकिन जो बात उन्होंने कहिए कि अब आप निस्चिंथ होके वहाँ जा सकते हैं यह इससे बिल्कुल विरुत बात है कि आप वहाँ भूल से भी मत जाना लेकिन अगर ताट पर्यारत को ही जो मानते हैं वो तो यह कहेंगे भाई इसी तरीके सर्थ मिल गया इसमें क्या है वो जो कहना चारे वही तो बाबा तक पहुंच गए बाद और बाबा वहाँ से बापस ही चला गया तेकर आचारे ममठ यह कहते हैं कि भाई यह संभव नहीं है यह संभव इसलिए नहीं है क्योंकि यहां क्या प्रोसेस है क्योंकि प्रत्य व्यक्ति की अपनी एक शम्दा होती है वह तातपर्यार्थ को समझेगा उसके पास उस प्रकार की शक्ति होनी चाहिए विंग्यार्थ में विंजना शक्ति काम करती है अगर कोई छोटा सा बच्चा है तो उसके सामने विंग्यार्थ वाक्तियों का प्रयोग नहीं करते हैं हम यह पेक्षा भी नहीं रखते हैं कि उसको इवाद समझ में आनी चाहिए हम उसके सामने उसी भासा का प्रयोग करते हैं जो वाच्यार्थ प्रतान हो जो उसकी समझ में लेकिन जैसे जैसे व्यक्ति बड़ा होता उसके साथ विंजार्थों में बात होने लग जाती है विंजना का प्रयोग होने लग जाता है विंजक्षदों का प्रयोग होने लग जाता है और उनके प्रयोग के बादियम से विंजार्थ की प्राप्ति हुआ करती है तो इस प्रकार से चुंकि अन्विता भिदानवादी आकांच्छा योग्यता सन्निधी का आधार नहीं लेते हैं और उनके वाक्य का अर्थ ही उसको वो अप्तात पर्यार्थ मानते हैं जबकि ये संभो नहीं है इसलिए यहाँ पे वियंग्यार्थ बिलकुल जरूरी है और वियंग्यार्थ तभी प्राप्त होगा जब वियंजना सकती काम करेगी अगर वियंजना सकती काम नहीं करेगी तो वियंग्यार्थ की प्राप्ती नहीं होगी इसलिए अन्विता भिदानवादियों का जोमत है चुंकि अकांच्छा योग्यता सन्निधी के आधार पर उस क्या रथी तो देटा है? आपके वाचक शब्द में से जो उत्पन होने वाला वाच्या रथ है वो तो आपको सिखाता है लेकिन इस मेंसे ये विज्जार्थ निकलेगा, ये विद्ध्यार्थी मात्र और मात्र जब उसकी बियंग जना शक्ति का डवलप्मेंट होता है तब ही वो सीथता है हमारे भाषा में एक बड़ी ही प्रसिद्ध कहवत है कि यहां कुछ भी बोलो उसके दो अर्थ निकला करते हैं लेकिन हर बच्चे को दो अर्थ समझ में नहीं आते हैं लेकिन माँबाप कई बार बच्चों की हाजरी में भी कुछ इस प्रकार की बातें आपस में कर लिया करते हैं कि जो बिल्कुल ही वियंग जो होता है और बच्चों तक तो उसका बाच्यार्थ ही पहुंचता है लेकिन उनकी बात अपनी विंग्यार्थ में हो जाया करती है तो विंग्यार्थ का प्रयोग बड़े होने की बात होता है और वहाँ अभीधा शक्ति छीन हो चुकी होती है वाक्चक शब्द में से मिलने वाला अर्थ वाक्यार्थ तो हो सकता है वो वाच्यार्थ तो हो सकता है लेकिन वो विंग्यार्थ नहीं हो सकता है विंग्यार्थ तो एक अलग ही शक्ति है और एक अलग ही बात है और आचारे मम्मट ने जब इसका प्रतिबादान किया तो हमें इस चीज को समझना पड़ेगा कि फिर कोई उनके सामने टिके ये संभो ही ही है इसलिए अन्विता विदानबाद में वो जिस प्रकार से स्विकार करते हैं वो उनकी एकिस्ति है लेकर अगर हम चर्चा करते हैं तो हमें ये कहना पड़ेगा कि बिना विंजना शक्ती के और बिना विंजना व्या पार के और बिना विंग्यार्थ के अन्विता विदानबाद की बात बिल्कुल भी योग्य नहीं है और वो अधूरी है तन्यवाद विदार्थी मित्रो मैं हूं डॉक्टर हेलिवास और चैनल का नाम है संस्क्रिट साहिति सुन्दे रिया, आनन्द डिक्या.